दोस्तों, अगर आप railway exam, NTPC plus group D exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये स्पेशल बुक ये आपके लिए है। और स्पेशल क्यों है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें फुल सिलेबस वाइज जो है कंटेंट पूरा कवर किया गया है। इसमें 4000 प्लस क्वेश्चन आंसर आपको मिलते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें सॉल्यूशन के साथ दिया गया, ट्रिक के साथ। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको फ्री मॉक टेस्ट दिया गया, ट्वेंटी से टेस्ट इसमें दिया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में जो पूछे गए रेलवे एग्जाम में, वो भी इसमें शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें खास ये है कि मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। ये ऑफर चल रहा है कुछ दिनों के लिए। आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए बुक वैसे सिक्सटी रुपीज़ की थी, लेकिन आपके लिए थर्टी फाइव रुपीज़ की है। थर्टी फाइव रुपीज़ में इतना अच्छा कंटेंट दोस्तों आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा, इसलिए आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ कर लें। परचेज़ कैसे करेंगे, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। और ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, तो आपको जो भी लैंग्वेज रहे वो आप देख सकते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश में काफ़ी अच्छी बुक है, कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आप ज़रूर परचेज कर लें। किसी तरह क्वेरी है आपको तो उस, आपको इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी मिल जाएगा, उस नंबर पे भी आप कॉल करके क्वेरीज को अपना पूछ सकते हैं, ठीक है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 17 मार्च और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe जरूर कर लें ताकि आपको मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स वीडियोस मिलती रहे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। चलिए बहुत ध्यान से देखिए, पहला क्वेश्चन है हमारा, डीडी महिला किसान पुरस्कार का पहला पुरस्कार किसने जीता है? तो दोस्तों डीडी महिला किसान पुरस्कार का पहला फर्स्ट प्राइज जीत लिया है स्वाति सिंघा ने, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ये महाराष्ट्र की हैं, महाराष्ट्र की पुणे की, ठीक है। इन्होंने 2018-19 का डीडी महिला किसान पुरस्कार का पहला इनाम जीता है, ठीक है। स्वाति सिंघा, ये आप याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, नारी शक्ति पुरस्कार 2019 किसे दिया गया है? तो दोस्तों आपको बता दें कि महिला सशक्तिकरण के लिए उनके योगदान के लिए नारी पुरस्कार दिया गया है सीमा मेहता को, ठीक है, ऑप्शन डी। ये जो है बता दें आपको कि कथक नृत्यांगना है सीमा मेहता, पिछले पंद्रह वर्षों में महिला सशक्तिकरण के लिए उनके योगदान के लिए नारी शक्ति पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। तो याद रखेंगे दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अभी, नारी शक्ति पुरस्कार सीमा मेहता को दिया गया है, ये नृत्यांगना है, कथक नृत्यांगना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पुरस्कार से रिलेटेड हर एग्जाम पूछा आता है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दिया करें दोस्तों इस वीडियो को। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, 2020 में अंडर 17 महिला विश्व कप की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा दोस्तों अपना भारत, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए मैं आपको बता दूं कि 15 मार्च 2019 को अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल महासंघ यानी फीफा, ठीक है, FIFA federation international the football association, ठीक है, फीफा के जो अध्यक्ष हैं, चेयरमैन हैं, जियानी इन्फेंटिनो ने इसकी घोषणा की है कि भारत 2020 में अंडर 17 महिला विश्व कप की मेज़बानी करेगा। ठीक है, और आपको बता दें 2017 में अंडर 17 पुरुष विश्व कप के बाद ये दूसरा फीफा टूर्नामेंट होगा जिसकी मेज़बानी भारत करेगा। तो इससे पहले भी जो इंडिया ने 2017 में अंडर 17 पुरुष विश्व कप का मेज़बानी कर चुका है और मेज़बान देश के रूप में भारत स्वचालित रूप से अंडर 17 महिला विश्व कप के आयोजन के लिए योग्य हो गया है। अब यहाँ पे बात हो रही है दोस्तों फीफा की, तो फीफा का सबसे पहले फुल फॉर्म आपको मैंने बताया, एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ, federation international de football association. ठीक है, और दोस्तों फीफा का, फीफा की स्थापना कब हुई थी? फीफा की स्थापना हुई थी 21 मई 1904 में। ये क्वेश्चन पूछ लिया था एग्जाम में, इसलिए आप याद रखेंगे। ठीक है, फीफा से रिलेटेड। साथ ही फीफा का दोस्तों जो हेडक्वार्टर है ये है पेरिस फ्रांस में। ठीक है, और फीफा का दोस्तों जो वर्तमान में, सॉरी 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 फ्रेंड्स, जो हेडक्वार्टर है फीफा का वो है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। ठीक है, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। ठीक है, ये गलती से मैंने बोल दिया, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है। और दोस्तों वर्तमान में जो इसके चेयरमैन है गियानी इन्फेंटिनो है। ठीक है, गियानी इन्फेंटिनो है। तो महिला विश्व कप की अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा दो हज़ार में? इंडिया करेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, उत्तर अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो के प्रमुख बनने के लिए किसे नामित किया गया है? NATO, North Atlantic Treaty Organisation, ठीक है, NATO, N A T O, NATO का प्रमुख बनने का, प्रमुख बनने के लिए किसे नामित किया गया है? टॉड वोल्टर्स को, ऑप्शन सी। देखिए ये अमेरिकी वायुसेना के जनरल टॉड वोल्टर्स को उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो के प्रमुख बनने के लिए नामित किया गया है। ठीक है, और उत्तरी अटलांटिक काउंसिल ने जनरल टॉड वोल्टर्स को नामांकन को मंजूरी दे दी है। देखिए दोस्तों, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन इसकी स्थापना कब हुई थी? दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में। ठीक है, एक संधि की गई थी चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में। और आपको बता दें कि जो नाटो का दोस्तों हेडक्वार्टर है, नाटो का मुख्यालय है, वो है ब्रुसेल्स में। ठीक है, ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। और ये नाटो है क्या? नॉर्थ अटलांटिक मतलब उत्तर अटलांटिक संधि संगठन। ये आपको बता दें कि एक सैन्य संगठन है, गठबंधन, जिसकी स्थापना हुई थी चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में। इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। और आपको बता दें कि ये संगठन ने सामूहिक सुरक्षा व्यवस्था बनाई जिसके तहत सदस्य राज्य बाहरी हमले की स्थिति में सहयोग करने के लिए सहमत होंगे। इसमें वर्तमान में कितने जो कंट्रीज शामिल हैं नाटो में, ये भी क्वेश्चन पूछा था कितने मेंबर हैं नाटो में, ट्वेंटी नाइन है वर्तमान में। ठीक, ट्वेंटी नाइन कंट्रीज़ हैं। ठीक है, ट्वेंटी नाइन याद रखेंगे आप। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, एशियाई युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2019 में पुरुषों के 110 मीटर बाधा दौड़ जीतकर भारत के लिए कितने, कितने, किसने स्वर्ण पदक जीता है? भारत के लिए किसने स्वर्ण पदक जीता है? फिलिप महेश्वर थाबिटा।
देखिए, हांगकांग में एशियाई युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप के शुरुआती दिन भारत ने दो स्वर्ण सहित पाँच पदक हासिल किए हैं और फिलिप महेश्वरन थाबिटा ने पुरुषों की 110 मीटर बाधा दौड़ जीतकर भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल जीता है। और बता दें कि विपिन कुमार ने पुरुषों के हथौड़ा फेंक में भारत के लिए दूसरा स्वर्ण पदक जीता, ठीक है, और हर्षिता शेरावत, दीपक यादव और अजय अन्य तीन हैं जिन्होंने रजत और कांस्य पदक जीते हैं। फिलिप महेश्वरम थाविटा। क्वेश्चन सिक्स है हमारा दोस्तों, कौन सा देश 18 मार्च से सात देशों का हिंद महासागर सैन्य अभ्यास शुरू करेगा? करेगा ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन सी, ठीक है। देखिए दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया 18 मार्च को सात देशों का हिंद महासागर सैन्य अभ्यास शुरू करेगा और अभ्यास श्रीलंका में शुरू होगा। कहाँ पे? श्रीलंका में। और चार नौसेना जहाज़ों और एक सैन्य विमान में कुछ एक हज़ार ऑस्ट्रेलियाई सुरक्षाकर्मी अपने श्रीलंकाई समकक्षों के साथ अब तक के सबसे बड़े संयुक्त अभ्यास में भाग लेंगे। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा है। और लार्जेस्ट सिटी है ऑस्ट्रेलिया की सिडनी। और ऑस्ट्रेलिया के जो वर्तमान प्राइम मिनिस्टर हैं स्कॉट मॉरिसन, स्कॉट मॉरिसन और एलिजाबेथ सेकेंड, एलिजाबेथ द्वितीय मोनार्क हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। मार्च 2019 में पटियाला फेडरेशन कप में महिला डिस्कस थ्रो इवेंट में स्वर्ण पदक किसने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा कमलप्रीत कौर, ऑप्शन बी, ठीक है। देखिए दोस्तों, एथलेटिक्स में कमलप्रीत कौर ने महिला डिस्कस थ्रो स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है और कौर ने पटियाला में फेडरेशन कप के शुरुआती दिन एशियाई चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई किया है। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, यूनिलीवर के मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये किया गया है नितिन परांजपे को, ऑप्शन बी। देखो दोस्तों, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के एक पूर्व मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ नितिन परांजपे को यूनिलीवर के मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। यूनिलीवर जो दोस्तों कंपनी है, ब्रिटिश कंपनी है, ठीक है, ब्रिटिश कंपनी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? हेडक्वार्टर दोस्तों इसका यूनिलीवर हाउस लंदन में है, ठीक है, लंदन यूके में है। और इसके जो दोस्तों लीवर ब्रदर्स और मार्जिन यूनी, ये जो इसके फाउंडर थे, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को, ब्रिटिश कंपनी है। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर के मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नितिन परांजपे को। मार्च 2019 में नमस्ते थाईलैंड उत्सव का तीसरा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? न्यू दिल्ली में, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, नमस्ते थाईलैंड त्यौहार के तीसरे संस्करण का उद्घाटन 15 मार्च को दिल्ली में किया गया। इसका उद्देश्य क्या है? द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करना और भारत और थाईलैंड के बीच सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देना। और आपको बता दें तीन दिवसीय समारोह का आयोजन रॉयल थाई दूतावास द्वारा किया गया है। और नमस्ते थाईलैंड उत्सव में थाई शिल्प गतिविधियों की एक श्रृंखला भी होगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा, business line change maker of the year पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है?
अरुण जेटली जी को, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 15 मार्च को केंद्रीय मंत्री अरुण जेटली को business line change maker of the year पुरस्कार प्रदान किया है और वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी को सफलतापूर्वक शुरू करने के लिए उन्हें पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। तो business line change maker of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया अरुण जेटली जी को। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। मार्च 2019 में स्पेशल ओलंपिक वर्ल्ड गेम 2019 कहाँ आयोजित किया जा रहा है? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन डी, संयुक्त अरब अमीरात। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का हमारा सवाल क्या है, राष्ट्रमंडल युवा पुरस्कार के विजेता किसे चुना गया है? फटाफट इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए। और यदि आपने कल की वीडियो देखी होगी यानी 16 मार्च की तो आपको आंसर पता होगा, तो फटाफट आंसर जरूर लिखें। यदि आपने नहीं देखी जस्ट यहाँ पे प्ले को जरूर देख लें। प्लीज़ वीडियो लाइक करें, चैनल को Subscribe जरूर करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी मॉर्निंग वीडियोज़ मिलता रहे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।